दोस्तों मेरे हिसाब से एक तो होता है किसी पार्टी का प्रवक्ता होना, इसमें भले ही आपको पता हो कि जो बात आप बोल रहे हो वो फैक्चुअली इनकरेक्ट है, पर आपको अपनी बातों पर अड़े रहना होता है क्योंकि आपको अपनी पार्टी को डिफेंड करना होता है और इसके लिए आपको थोड़ा बहुत बेशर्म भी होना पड़ता है। लेकिन दूसरा होता है बेशर्मी का ही ब्रांड एम्बेसडर होना, बेशर्मी का ही प्रवक्ता होना, और Supriya Shrinate ये दोनों है।
जीतने और हारने की बात हो रही है, जम्मू कश्मीर पे क्यों सांप सूंघ जा रहा है भाई? जम्मू कश्मीर की भी चर्चा कीजिए। जम्मू कश्मीर पे बीजेपी कुछ नहीं कहना चाहती है।
ये औरत भाजपा की हरियाणा की जीत को झुटलाने के लिए, नकारने के लिए उसकी जम्मू कश्मीर की हार को सामने ला रही है, जबकि ये भूल रहे कि उसी जम्मू कश्मीर की जनता ने इसे भाजपा से भी बुरी तरह से नकारा है। हरियाणा ने कांग्रेस को नब्बे में से एटलीस्ट सैंतीस सीटें तब भी दी हैं, जो कि लगभग चालीस परसेंट मानी जाएंगी, जबकि जम्मू कश्मीर ने तो इसे नब्बे में से मात्र छह सीटें दी हैं, जो कि लगभग दस परसेंट से भी कम है, आठ या नौ पर सिमट कर रह जाती है। उसके बाद भी ये भाजपा को जम्मू कश्मीर की हार गिना रही है, ये भूलते हुए कि वहां इनकी और भी ज्यादा बुरी तरह से भद्द पिटी है। Supriya Shrinate की इन्हीं बेहुदा बातों की वजह से वैसे तो आज की डिबेट में इसकी ही भद्द पिट रही थी, लेकिन बीच में Rajdeep sardesai कूद पड़ा और उस बंदे ने अपनी भी फजीहत करा ली।
अरे राजदीप, आप तो पॉलिटिकल एनालिस्ट और जर्नलिस्ट हो, आपके स्कीम ऑफ थिंग्स में हमेशा कांग्रेस क्यों जीत रही होती है? तो आप लोग ये जो ख्वाब बनाते रहते हैं ना, योगेंद्र यादव एंड Rajdeep sardesai काइंड्स, जिनको बुला के आप pro incumbency, anti incumbency, obituary of Modi, B J P लिखते रहते हो। राजदीप तो पिछले तेईस सालों से ये ओबिचुरी लिख रहा है, लेकिन आज तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पहले मुख्यमंत्री और अब प्रधानमंत्री बन गए और दस साल हो गया है और थर्ड मैंडेट में है। तो ऐसा है कि आप लोग पॉलिटिकल पंडितरी छोड़ दीजिए, जमीन पे जाइए, लोग क्या कह रहे हैं वो सुनिए।
Rajdeep sardesai वैसे तो हमेशा ही अपनी बेइज्जतियां कराने के लिए पॉपुलर है, बदनाम है, पर ये वीडियो नेक्स्ट लेवल है। बाकी क्या कुछ हो रहा है इस बहस में, इस डिबेट में, खुद देखिए।
Are you suffering from the same hubris? You see, in Lok Sabha you said four hundred par, you got two forty. Himachal Pradesh you lost, Karnataka you lost, which were anti-incumbency.
Jammu Kashmir भी discuss कर लो Rajdeep और Rahul.
No, no, just a minute, ma'am. Just a minute, ma'am. You won't talk of Jammu and Kashmir because you've lost that. The point is, all political parties, will they be a little bit more humble as pundits and pollsters? Yes, I, I, I suggested or predicted that the Congress would win Haryana. I got it wrong. I'm open enough to admit it. Would you also be a little bit more humble, or you believe that every election, it's only the pundits and the pollsters who need to be targeted? Politicians are above it all.
अरे राजदीप, हम तो पॉलिटिकल पार्टी है, हम तो अपनी जीतने की बात कहेंगे। आप तो पॉलिटिकल एनालिस्ट और जर्नलिस्ट हो, आपके स्कीम ऑफ थिंग्स में हमेशा कांग्रेस क्यों जीत रही होती है?
No, I predicted Congress.
Karnataka का जब इलेक्शन आया था, people watching television will tell you you were ecstatic.
No, no, one minute. One minute, sir. One minute. One minute.
अरे सुनो तो भाई, बात बात सुनो, बात Rajdeep, सुनने की आदत डालो।
No, no, you must also listen to me. You see, there's no point making your usual jibes. I want to understand from you.
No no, you should listen to me.
I want to understand from you when what you believe works in an election and what doesn't.
मिर्ची लग गई इसको।
It didn't work in the Lok Sabha. Even in Haryana, it was five five. It's changed in the Lok, uh, Vidhan Sabha. Let's have a serious talk rather than personal jibes.
चलो ठीक है, सीरियस टॉक। वैसे it's difficult to have a serious conversation with you, but I will make an attempt. In the Lok Sabha election, Rahul Gandhi, the Congress party and India Alliance went around lying that constitution बदल देंगे, आरक्षण हटा देंगे, आ, लोगों को जाके फर्जी फॉर्म भराए कि आठ हजार पांच सौ रुपया देंगे, ये सब किया उन्होंने।
Please do.
बाद में काट की हांडी बार बार तो नहीं चढ़ती। राहुल गांधी ने फिर अमेरिका में जाके बोला हम आरक्षण हटा देंगे। भाई आप हिंदुस्तान में कुछ बोलते हो, अमेरिका में जाके अंग्रेजी में गिटर पिटर बोलते हो कि हम आरक्षण हटा देंगे, और आपको लगता है दलित समाज को पता नहीं चलेगा कि आप आरक्षण हटा दोगे। ये आपकी मंशा है। भूपेंद्र हुड्डा ने दलितों पे कितने अत्याचार किए, आपने कितनी डिबेट करी उस विषय को लेकर, मुझे बताइए। भाई आप चाहते हो कि कांग्रेस सत्ता में रहे, जनता नहीं चाहती कांग्रेस सत्ता पे रहे, ये पूरा विषय का मूल है। हम तो बिल्कुल हम्बल है, हम तो जमीन पे काम करते हैं, आप तो स्टूडियो में बैठ के ज्ञान देते हो।
Now, just as Rahul, just as Rahul Gandhi didn't tell the full truth about Samvidhan Khatre mein hai, sir, you're also being a little unfair. Rahul Gandhi never said, I will remove reservations. He said that a day may come. We must be fair.
Can I please come in?
You see, the problem is politicians tell half truths, which is a
Can I please come in?
No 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 no, listen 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 listen, देखो,
big problem at the moment. But yes, Supriya Shrinate, go ahead. No, let her respond now. Let her respond. She wants to respond to you. Go ahead.
Can I please come in?
हाँ उसी उसी से बात करो, उसी से बात करते रहते हो।
चार सौ पार, चार
बीजेपी में तो कोई आपसे
Arey,
सौ पार कर कर.
बात करता नहीं है, कांग्रेस वालों के WhatsApp आते हैं, उसके आधार पे आप अपनी पॉलिटिक्स करते हो।
arey, yaar.
करो बात उससे।
Arey, yaar, now let her speak. Let
अभी तो ये कहते
भाई
her speak.
आंटियों के जैसे कर रहा है बंदा।
हमसे क्यों बात करनी है? भाई आप हारने वाली पार्टी को इतना समय दोगे तो उन्हीं से बात करो ना।
Okay, let's
You know exactly who lowers the bar each time, whether it's your conclaves or your debates. So don't take me there and don't give us this bipartisan gyan. You need to give gyan to one political party and you know who that political party is. The reality is that जीतने और हारने की बात हो रही है। जम्मू कश्मीर पे क्यों सांप सूंघ जा रहा है भाई? जम्मू कश्मीर की भी चर्चा कीजिए। जम्मू कश्मीर पे बीजेपी कुछ नहीं कहना चाहती है। आप कश्मीर में वोटर्स को परस्यू ही नहीं कर रहे हैं। आप वहां ना लोकसभा इलेक्शन लड़ने लायक है, ना आप वहां पे विधानसभा जीत रहे हैं। आपने एक राज्य को यूनियन टेरिटरी बना दिया, उसने आपको जमकर जवाब दिया है। आप बोलने लायक नहीं है। प्रोपोर्शनेटली सीट बढ़ाने के बावजूद आप लूज कर रहे हैं वहां पर।
तुमको किसने सीटें मिली आंटी?
और मैं यहाँ पर दो चार चीजें बोलना चाहती हूँ। आपके आधे सच और पूरे झूठ का नतीजा भी देश ने देखा है। चार सौ पार का नारा दिया, दो सौ चालीस पर आकर अटक गए बैसाखियों के सहारे। आपके लोगों ने संविधान बदलने की बात करी थी, चाहे वो आपकी सांसद हो चाहे आपके मंत्री हो, वो लगातार संविधान बदलने की बात कर रहे थे। आप लोगों ने लैटरल एंट्री करी और उस पर यू टर्न लेना पड़ा क्योंकि उस पर आप आरक्षण को ताक पे रख रहे थे। आपने शिक्षक घोटाला किया यूपी में, जहां पर आप आरक्षण को खत्म करके ओबीसी को आपने आरक्षण नहीं दिया था, कोर्ट ने उस पर फिर अपना वक्तव्य सुनाया। संविधान का जब जब खतरा होगा हम संविधान को बचाएंगे। और यह सच है कि संविधान को एक ही पार्टी से, एक ही लोगों से खतरा है, और वो भारतीय जनता पार्टी है जो कि आरक्षण को दलितों, आदिवासियों और पिछड़ों के खिलाफ है।
Supriya Shrinate, okay. Supriya Shrinate, Miz Shrinate, you say that we are still speaking of data which is coming in from round yeah. four. On the election website right now, the E C website, it's round ten. And these are the figures which are holding in round ten, Supriya Shrinate. So that would mean that the B J P after round ten is ahead, because if you look at most constituencies, poll about sixteen to twenty rounds where Haryana is concerned.
बोलो।
Exactly, you're saying sixteen to twenty rounds have still to be counted. There are another four, five rounds to go.
No, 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 ma'am. That means only six more will...
Look, I will, I will say one thing, that the election result is not to... Let me just finish. Let me just finish.
Yes.
Let allow me to speak for more than thirty seconds on your show today. Thank you. I am very confident about, I, I will say one thing, that election results are not going the way we had expected. We had expected a, a, a thumping majority. We had expected that the B J P will be substantially reduced in numbers. That hasn't happened. I concede that. But will these results change from here on? one hundred percent they will. I'm really certain about that.
Well, in fact, I just want to...
I do believe that our karyakartas, I do believe our counting agents should stay on, on the tables and not desert.
We just heard from the Election Commission when this question was posed to them, uh, off record, they're saying that this is a completely false charge, that the numbers are being updated every five minutes and that there is no validity to the argument that the E C is somehow delaying the updating. It's saying it's an automatic process. There's nothing you can delay. Every five minutes, the numbers are being updated. It's happened in the past, Mister Malviya, that when, uh, numbers haven't gone the way of the opposition party, this charge has been leveled of E V Ms being delayed, the system being fixed, the administration being bought over, the government being, uh, uh, the government putting agencies under pressure, et cetera. So it's not new. Do you think this reverses a trend that we've seen post the fourth of June, where the argument that was being made in T V studios and elsewhere was somehow that brand Modi, brand B J P is in decline, it's only a matter of time before the B J P gets voted out? Do you think Haryana very loudly answers that narrative and smashes it apart?
Well, Rahul, I think we should not waste too much of time on Congress party. They are a Rondu party. Every time they lose, they start looking at excuses from E V M to slow website, manipulation, blah, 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 blah. Let me give you some interesting statistics. In Haryana, this is a pro-incumbency vote for the B J P. Nine out of thirteen sitting ministers are leading. And of the forty-one seats B J P won in twenty nineteen, we are leading on twenty-eight. This was one of the points that your uh, panelists and other anchors who want to see the B J P's dooms were projecting, saying कि B J P को तो anti-incumbency समझ में नहीं आती है। भाई काम करोगे तो pro-incumbency vote मिलेगा और वही मिल रहा है। तो आप लोग ये जो ख्वाब बनाते रहते हैं ना, योगेंद्र यादव एंड Rajdeep sardesai काइंड्स, जिनको बुला के आप pro incumbency, anti incumbency, obituary of Modi, B J P लिखते रहते हो। राजदीप तो पिछले तेईस सालों से ये ओबिचुरी लिख रहा है, लेकिन आज तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पहले मुख्यमंत्री और अब प्रधानमंत्री बन गए और दस साल हो गया है और थर्ड मैंडेट में है। तो ऐसा है कि आप लोग पॉलिटिकल पंडितरी छोड़ दीजिए, जमीन पे जाइए, लोग क्या कह रहे हैं वो सुनिए।
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि अगर ये बंदा जमीन पर जाएगा, लोग क्या कह रहे हैं ये सुनेगा, तो फिर ये वो बात कैसे बोलेगा, वो बात कैसे लोगों तक पहुंचाएगा जो इसके मालिक चाहते हैं, जो इसके मालिक इससे कहना चाहते हैं, या फिर कह सकते हैं कि इसके मालिक इसके थ्रू जनता में फैलाना चाहते हैं। ये बंदा तो बस एक मैसेंजर है, मैसेज तो कहीं और से आता है। और आज के इस डिबेट में इन दोनों के मैसेज को, Supriya Shrinate और राजदीप के मैसेज को अमित मालवीय ने अकेले ही नेस्तनाबूद कर दिया। बाकी आप लोग इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक गुड बाय, नमस्कार, जय हिंद।